Good evening everyone, welcome back to Adda247ias। दोस्तों मैं हूं अंकित चौधरी। दोस्तों यूपीएससी में हर साल places in news पर दो से तीन क्वेश्चंस आते ही हैं। पिछले साल में, पिछले साल का क्वेश्चन पेपर भी अगर आप देखेंगे तो तीन चार क्वेश्चन places in news से थे और यहाँ पर वेस्ट एशिया का रीजन हो गया और अफ्रीका का रीजन हो गया, यहाँ पर ज़्यादा फोकस किया जाता है क्योंकि यही वो रीजन्स हैं जो ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं। तो आइए आज के न्यूज़पेपर में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट प्लेसेस कवर हुई थी एक बार वो कवर कर लेते हैं। तो 20 मई 2024 के द हिंदू इंडियन एक्सप्रेस में जो इंपॉर्टेंट प्लेसेस कवर हुई हैं हम उनको देखने वाले हैं। इस सेशन सेशन को एक बार लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। सबसे पहले आपने देखा होगा आज दुनिया भर के अखबारों में ये न्यूज़ छाई हुई है, Iran के प्रेसिडेंट एक हेलीकॉप्टर क्रैश में मारे गए हैं। इसको लेकर भी अटकलें लगाई जा रही हैं कि क्या ये क्रैश करवाया गया है या फिर ये एक घटना है। तो वो देखने वाली बात होगी कि अब क्या बताया जाता है इसके बारे में। बट हाँ, इस बात की पुष्टि हो गई है कि Iran के जो प्रेसिडेंट है उनकी एक हेलीकॉप्टर क्रैश में डेथ हो गई है। जोल्फा रीजन, जोल्फा रीजन Iran के नॉर्थ में पड़ता है। तो ये जो आप रीजन देख रहे हैं ये वाला, ये है आपका बेसिकली जोल्फा रीजन का इलाका। यहाँ पर एक शहर है तबरीज़, तो तबरीज़ के पास ही जोल्फा रीजन में उनका हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ है और उसमें उनकी डेथ हो गई। उनके साथ साथ एक मिनिस्टर भी मारे गए हैं। एक डैम है क्विन कलासी डैम। रिसेंटली Iran ने क्विन कलासी डैम बनाया है और ये डैम जो है Iran और अजरबैजान का जो बॉर्डर का रीजन है वहाँ बनाया गया। तो इसी डैम का उद्घाटन करने के लिए Iran के राष्ट्रपति उस रीजन में, जोल्फा रीजन में गए थे और जब वो वहाँ से वापस लौट रहे थे तो मौसम कंडीशन ख़राब थी और इसी वजह से उनका हेलीकॉप्टर, उनका चॉपर जो है वो क्रैश हो गया। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है जोल्फा रीजन और इसके साथ साथ तबरीज़ सिटी। तो जोल्फा रीजन आपको ये पता होना चाहिए Iran में पड़ता है, Iran के नॉर्थ में पड़ता है। और तबरीज़ शहर, तबरीज़ भी न्यूज़ में है वो इस वजह से क्योंकि जो इनके रिमेन्स हैं, इनकी बॉडीज़ हैं, वो तबरीज़ में ही लेकर गई गई हैं पोस्टमार्टम के लिए। इसके साथ साथ Iran की एक बार ज्योग्राफिकल कंडीशन भी देख लेते हैं, कौन-कौन सी कंट्रीज़ के साथ वो अपनी सीमा साझा करता है। तो अगर आप Iran के बॉर्डर्स को देखेंगे तो यहाँ पाकिस्तान का रीजन है, उसके साथ बॉर्डर साझा करता है। ऊपर की तरफ अफगानिस्तान का रीजन है, नॉर्थ ईस्ट या नॉर्थ में तुर्कमेनिस्तान के साथ सीमा बन रही है। इसके साथ साथ कैस्पियन सी जो है उसके साथ भी एक बहुत बड़ा बॉर्डर जो है वो Iran बनाता है। इसके साथ साथ अजरबैजान और अर्मेनिया, तो अर्मेनिया और अजरबैजान उनके साथ इसकी सीमा लग रही है। इसके साथ साथ टर्की का रीजन है तो नॉर्थ वेस्ट की तरफ टर्की के साथ बॉर्डर बनता है। और इसके बाद इराक है, इराक के साथ एक बड़ी सीमा वो वेस्ट में शेयर करता है। और इसके साथ साथ पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान जो है उसके साथ भी एक बहुत लंबा जो कोस्टल बॉर्डर है वो बनता है Iran का।
नेक्स्ट, Kyrgyzstan या किर्ग रिपब्लिक। किर्ग रिपब्लिक का बिश्केक शहर जो है वो न्यूज में रहा है। कुछ दिन पहले एक वीडियो सर्कुलेट की गई है जहां पर लोकल स्टूडेंट्स पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के ऊपर अटैक कर रहे हैं। ये कहा जा रहा है कि इस अटैक में इंडियन स्टूडेंट्स जो है वो भी शामिल थे। तो लोकल स्टूडेंट्स ने पाकिस्तान और इंडिया के जो स्टूडेंट्स हैं उनके ऊपर अटैक किया था, वीडियो में ये क्लेम किया गया। लेकिन अब एक आ, स्टेटमेंट जारी की गई है और इंडियन एम्बेसी जो है बिश्केक में उसने भी स्टेटमेंट जारी किया कि इंडियन स्टूडेंट्स के ऊपर ये अटैक नहीं हुआ। ये अटैक जो था ये ग्रुप्स के बीच में हुआ था जिसमें लोकल स्टूडेंट शामिल थे और पाकिस्तान की साइड के स्टूडेंट्स जो है वो शामिल थे। तो इंडियन स्टूडेंट्स जो है उन पर यह अटैक टारगेट नहीं किया गया है और इंडियन एम्बेसी जो है बिश्केक में उसने भी इस बात की पुष्टि की है। प्लस वहाँ पर जो इंडियन स्टूडेंट्स हैं उनसे भी कहा गया है कि एम्बेसी के साथ कंटिन्यूसली टच में वो रहे। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है बिश्केक सिटी, याद रखिएगा ये किर्ग रिपब्लिक जो है उसकी राजधानी है। इसके साथ साथ एक बार ज्योग्राफिकल बॉर्डर्स जो है वो भी देख लेते हैं, किर्ग रिपब्लिक किसके साथ शेयर करता है। तो यहाँ पर ये जो एक बहुत लंबा बॉर्डर आप देख रहे हैं ईस्ट साइड में, ये है चाइना के साथ, तो चीन के साथ उसकी सीमा लगती है। इसके साथ साथ नॉर्थ में अगर आप देखेंगे एक बहुत लंबा बॉर्डर है वो है कजाकिस्तान के साथ, तो कजाकिस्तान के साथ एक लंबा बॉर्डर है। वेस्ट की तरफ अगर आप देखेंगे तो उज्बेकिस्तान है, उज्बेकिस्तान के साथ सीमा साझा होती है। और इसके साथ साथ तजीकिस्तान है, उसके साथ भी साउथ में या नीचे की तरफ एक अच्छा खासा बॉर्डर जो है वो Kyrgyzstan का लगता है। तो याद रखिएगा बिश्केक किर्ग रिपब्लिक की कैपिटल सिटी है और Kyrgyzstan जो है सेंट्रल एशिया में एक कंट्री है। बहुत सारे Indian students, specially medical students जो है वो यहाँ पर जाते हैं अपनी एजुकेशन परस्यू करने के लिए। कौन कौन सी कंट्रीज के साथ सीमा साझा कर रहा है ये भी हमने देख लिया है। Next, Democratic Republic of Congo. Africa में कंट्रीज में एक बहुत लंबा इतिहास रहा है मिलिट्री कू का, या फिर यूं कहा जाए वायलेंट कूस का। अब ये कू का मतलब क्या है? कू का मतलब है जहां पर विरोधी जो हैं वो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट को बाय फोर्स हटा देते हैं और देश के ऊपर कब्जा कर लेते हैं। ऐसा ही कुछ रिसेंटली देखने को मिला डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो में, जहां पर एक अनसक्सेसफुल कू का प्रयास देखा गया। अब ये जो विरोधी ग्रुप्स हैं उन्होंने अटैक जरूर किया सरकार के ऊपर, जो वहां की डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट है उसके ऊपर, उसका तख्ता पलट करने की कोशिश जरूर की, बट वो सक्सेसफुल नहीं हो पाए और इसमें जो विरोधी ग्रुप है उसके लीडर वो भी मारे गए हैं। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो और इसके साथ साथ Kinshasa, Democratic Republic of Congo की राजधानी है किंशासा। तो एक बार ये देख लेते हैं कि भाई डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो जो है वो कौन-कौन सी कंट्रीज के साथ अपनी लैंड बाउंड्री बनाता है, क्योंकि अगर आप देखेंगे बहुत सारे देश ऐसे हैं जिनके साथ डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो उसकी सीमा साझा हो रही है। और याद रखिएगा Kinshasa Democratic Republic of Congo की राजधानी है।
तो यहाँ से अगर आप स्टार्ट करेंगे तो बुरुंडी के साथ सीमा लग रही है, बुरुंडी एक कंट्री है अफ्रीका में, उसके साथ फिर रवांडा के साथ सीमा साझा कर रहा है। इसके साथ साथ युगांडा के साथ एक लंबी खासी अच्छी खासी जो सीमा है, बॉर्डर है, वो साझा हो रहा है। इसके साथ साथ साउथ सूडान है, उसके साथ ही अपनी बाउंड्री बनाता है। इसके साथ साथ सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक कंट्री है, उसके साथ एक बहुत लंबा बॉर्डर शेयर हो रहा है। इसके साथ साथ रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, अच्छा ये याद रखिएगा बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो ये दो अलग देश हैं। तो रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के साथ भी एक बहुत लंबी जो सीमा है, बॉर्डर है, वो शेयर कर रहा है। इसके साथ साथ साउथ में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर अंगोला के साथ एक बहुत बड़ा रीजन, एक बहुत बड़ी बाउंड्री जो है वो शेयर हो रही है। इसके साथ साथ यहाँ पर आपको एक लेक दिखाई दे रही होगी, जिस लेक के साथ भी इसकी बाउंड्री बन रही है और वो है तंगानिका। तो लेक तंगानिका है जिसके साथ वो बाउंड्री शेयर होती है, और लेक तंगानिका जो है तंजानिया और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो इनके बीच में पड़ती है। इसके साथ साथ जाम्बिया के साथ एक सीमा जो है वो साझा हो रही है जाम्बिया के साथ, और यहाँ साउथ में एक और देश है जिसके साथ ये अपनी सीमा साझा करता है। आपको मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में कि ये कौन सी कंट्री है। तो ये आपका होमवर्क है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसके साथ साथ बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो ये एक लैंडलॉक्ड कंट्री है। अब आप देखेंगे ज़्यादातर तो ये लैंडलॉक्ड है, लेकिन एक बहुत छोटी सी कोस्ट लाइन ये शेयर करता है अटलांटिक ओशन के साथ। तो यहां देखेंगे अगर आप, यहां पर एक बहुत छोटी सी कोस्ट लाइन जो है ये अटलांटिक ओशन के साथ बनाता है। तो याद रखिएगा Democratic Republic of Congo completely landlocked country नहीं है, ये अटलांटिक ओशन के साथ अपनी सीमा साझा करता है। और इसके बाद फाइनली Gaza स्ट्रिप, आपको पता ही होगा इजराइल और Gaza जो है उसके बीच में वो वॉर बढ़ती चली जा रही है। यहाँ पर एक शहर है, अगर आप देखेंगे Gaza स्ट्रिप में, राफा। तो इजराइल का ये कहना है कि जो हमास के टेररिस्ट हैं वो यहाँ पर छुपे हुए हैं, और जब लास्ट ईयर इजराइल के ऊपर अटैक किया गया था और बहुत सारे इजराइल के जो नागरिक हैं उन्हें बंदी बनाया गया, तो उन्हें यहीं पर राफा में छुपा कर रखा गया है और यहीं से हमास जो है वो ऑपरेट कर रहा है। इसी वजह से पिछले कुछ दिनों में इजराइल ने राफा के ऊपर जो अपने अटैक्स हैं वो बढ़ा दिए हैं। हाल ही में राफा में एक कैंप है, रिफ्यूजी कैंप, उसके ऊपर अटैक किया गया है इजराइल की तरफ से, और यहाँ पर यह कहा जा रहा है थर्टी वन से ज़्यादा लोग मारे गए हैं और इसी वजह से ये आज खबरों में भी था। तो Gaza स्ट्रिप इंपॉर्टेंट हो जाता है, Gaza स्ट्रिप के अंदर राफा जो शहर है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके साथ साथ जबालिया, जबालिया भी एक रिफ्यूजी कैंप है, वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। और राफा में नुसीरत, नुसीरत रिफ्यूजी कैंप ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यूपीएससी ज़्यादातर ऐसी प्लेसेस को चुनती है जब वो क्वेश्चन पूछते हैं जहाँ पर अटैक्स हो रहे हों, जहाँ पर टेररिज्म ज़्यादा हो, तो वो जो न्यूज़ में रहती है उनको वो ज़्यादा पिक करती है। तो राफा, राफा के पास नुसीरत रिफ्यूजी कैंप, इसके साथ साथ जबालिया रिफ्यूजी कैंप, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। प्लस ये भी देख लीजिएगा कि Gaza जो है उसके बॉर्डर किस किस के साथ बन रहे हैं। तो यहाँ पर इजिप्ट है, इजिप्ट के साथ एक बॉर्डर बन रहा है यहाँ पर, इसके साथ साथ इसराइल है, इसराइल के साथ एक लंबी सीमा साझा हो रही है, और फिर मेडिटेरेनियन सी। अगर हम इसराइल की बात करें तो इसराइल जॉर्डन के साथ अपनी सीमा बनाता है, इसके साथ साथ इजिप्ट के साथ अपनी सीमा साझा करता है। इसके साथ साथ नॉर्थ में अगर आप देखेंगे तो सीरिया है, सीरिया और इसराइल के बीच में आपको दिख रहा होगा गोलान हाइट्स। गोलान हाइट्स एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, सीरिया की टेरिटरी है, लेकिन नाइनटीन सिक्सटीज़ में सिक्स डे वॉर हुई थी, उसमें इसराइल ने इसको ऑक्यूपाई कर लिया था। तो आज की तारीख में इसराइल का ही ये पार्ट बन चुकी है। तो इसराइल ने ऑक्यूपाई किया हुआ बट सीरिया जो है क्लेम करता है। और यहाँ अगर आप नॉर्थ में देखेंगे तो लेबनान के साथ भी इसराइल अपनी सीमा साझा कर रहा है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस थी जो न्यूज़ में थी और इन पर क्वेश्चन बनने के पूरे पूरे चांसेस रहते हैं। तो इसी वजह से इनको अच्छे से कवर करके जाइएगा, जिससे एग्जाम में जब पूछा जाए तो आप अच्छे से इन्हें अटेम्प्ट कर पाएँ। ऐसी ही places in news मैं डेली अपडेट कर देता हूं अपने टेलीग्राम चैनल पर, तो आप मेरे साथ वहां भी जुड़ सकते हैं। और डेली सुबह मैं अपलोड कर देता हूं, तो आप उन प्लेसेस को मैप में आराम से, एटलस में आराम से देखिए और जब क्वेश्चन बनेगा तो आप इजीली उसे अटेम्प्ट कर पाएंगे। टेलीग्राम चैनल पर अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो ये रहा Telegram channel, mains answer writing by Ankit sir, ये है बेटा टेलीग्राम चैनल, यहाँ पर आप लोग मेरे साथ जुड़ सकते हो। ठीक है, डेली मैं अपलोड कर देता हूँ ये current affairs, places in news. आप सुबह बस उन प्लेसेस को देखिए, एटलस में उन्हें चेकआउट कीजिए, आपका काम खत्म, आपको न्यूज़पेपर पढ़ने की कोई नीड फील नहीं होगी। नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं, जुड़े रहिए Adda247 IAS चैनल के साथ। जय हिंद।